जय हिंद साथियों, gyanoday 4U channel एक बार फिर से आप सभी के लिए एक नई जोश एवं जज्बे वाली एनर्जेटिक वैकेंसी की अपडेट लेकर आ गया है, जो कि भारत की बहुत ही सम्मानित भर्ती मानी जाती है। तो आज की वैकेंसी की अपडेट में आप सभी को बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ द्वारा रिलीज किए गए कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर जैसे पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है और इसमें आपको पॉइंट टू पॉइंट जानकारी देने वाले हैं कि कितने पोस्ट के लिए वैकेंसी है, कब से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा और कब से कब तक फॉर्म अप्लाई करेंगे, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, आपको सैलरी कितना प्रोवाइड की जाएगी, एप्लीकेशन फ़ी क्या है, यानी कि पॉइंट टू पॉइंट जानकारी देने वाले हैं। इसलिए फ्रेंड्स, यदि आप भी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वैकेंसी आपके लिए बहुत ही शानदार है, ग्लोरियस है, आपके लिए एकदम ग्लोरियस अपॉर्चुनिटी है। इस अपॉर्चुनिटी में आप भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये मेल एवं फीमेल दोनों के लिए है। ऑल ओवर इंडिया की महिला एवं पुरुष दोनों छात्र छात्राएं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम ना वेस्ट करते हुए आपको कंप्लीट जानकारी देते हैं। और दोस्तों, आप सभी से आज एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो वैकेंसी है इसमें आप सभी के लिए कितने पोस्ट के लिए, इसमें थ्री टाइप की पोस्ट है, GROUP- B और GROUP- C की पोस्ट है। तो चलिए अब इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जानकारी देते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए, ये तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें से आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है उसकी भी जानकारी देंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है फ्रेंड्स, फर्स्ट जो पोस्ट दिया हुआ है GROUP- B पोस्ट है, Government of India Ministry of Home Affairs Directorate General Border Security Force Personnel Directorate Recruitment section है। तो यहाँ पे देखिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है, स्टार्ट हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए, online application are invited from eligible and interested male and female Indian citizen for filling up the under mentioned vacancies in group B ये दिया है combatised non gazetted non ministerial post in Border Security Force engineering setup through online mode only for the vacancy year 2024। तो ये जो वैकेंसी है GROUP- B वाली है, ये दिया हुआ है किसके लिए है, इंजीनियरिंग सेटअप यानी इंजीनियरिंग कैंडिडेट के लिए है। क्या इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसकी जानकारी देंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है GROUP- B की जो वैकेंसी है कौन सी पोस्ट के लिए है, यहाँ देखिए सब इंस्पेक्टर वर्क के लिए दिया हुआ टोटल थर्टीन पोस्ट दिया हुआ है। Junior engineer sub inspector, junior engineer sub inspector SI के लिए इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से नाइन पोस्ट। तो इस प्रकार टोटल जो वैकेंसी है इसमें दिया हुआ है ट्वेंटी टू पोस्ट यानी बाईस पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जिसमें से दस परसेंट रिजर्व किया गया है एक्स सर्विसमैन के लिए भी है। तो इसमें सैलरी कितना प्रोवाइड की जाएगी, पैंतीस हजार चार सौ रुपये इसमें आपको पर मंथ प्रोवाइड की जाएगी सैलरी। तो ये था सैलरी और टोटल वैकेंसी इस GROUP- B पोस्ट के इंजीनियरिंग सेटअप के लिए। ये देखिए यहाँ पे इंजीनियरिंग सेटअप के लिए है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है वैकेंसी, दिया vacancy are subject to change यानी कि मे इंक्रीज आर डिक्रीज। तो इसकी वैकेंसी की जो संख्या है घटाई बढ़ाई जा सकती है। तो जो भी और इसमें कोई भी प्रकार के वैकेंसी घटाई बढ़ाई जाएगी या किसी भी प्रकार के संशोधन होता है तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जानकारी मिलेगी। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दिया हुआ है, रिक्रूटमेंट ये एच टी टी पी दिया R E C T T dot B S F dot G O V dot in. यहाँ पे आपको सारी जानकारी इसमें मिलेगी। आपको call letter, admit card, result, answer key जो भी है ये ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी अपडेट मिलेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया नेशनलिटी के लिए दिया है कि इंडियन इसमें सिटीजन होने चाहिए, all over India candidate form apply कर सकते हैं। और देखिए इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशन में दिया हुआ है सब इंस्पेक्टर के लिए एज लिमिट दिया है non exceeding thirty year on the closing date of receipt application. तो इसमें तीस साल से अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि मैक्सिमम एज जो है तीस साल दिया हुआ है। तो देखिए और दिया एज में आपको रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, आयु में छूट दिया जाएगा, कैटेगरी वाइज दिया है, यहाँ चेक कर लीजिए। जैसे एस सी एस टी को पाँच साल की, ओबीसी को तीन साल की छूट दी जा रही है। एक सर्विसमैन जो अनरिजर्व कैंडिडेट है उनको तीन साल के after deduction of military service, यानी कि मिलिट्री सर्विस से आपको रिटायरमेंट के बाद तीन साल की छूट दिया जाएगा। एक्स सर्विस में ओबीसी को लिए छः साल की छूट है और दिया एस सी एस टी के लिए आठ साल की छूट दिया गया है। और वहीं पे दिया गवर्नमेंट सर्वेंट जो है इस समय उनको पाँच साल के लिए दिया है। गवर्नमेंट सर्वेंट जो ओबीसी है उनके लिए भी, तो ये छूट आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है। और देख लेते हैं इसमें देखिए जैसे कि दिया हुआ है एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें क्या है, GROUP B के लिए है, इसमें सब इंस्पेक्टर के लिए, तो सब इंस्पेक्टर वर्क के लिए दिया हुआ है pass three year diploma in civil engineer from an institute recognised by the central और स्टेट गवर्नमेंट। तो किसी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की जानी मानी या मान्यता प्राप्त किसी भी इंस्टीट्यूट से आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, वो भी सिविल इंजीनियर से, तो इसके लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। थ्री ईयर का डिप्लोमा मीन्स जैसे कि पॉलिटेक्निक वगैरह है, ये चीज़ है। और junior engineer sub inspector electrical department में इसमें भी तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए। ये आपका ट्रेड कौन सा होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से होना चाहिए, ये दिया हुआ है। और देखिए ये था इसके लिए, तो आपको ध्यान रखना है तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग, यानी कि आपका इलेक्ट्रिकल से है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और सिविल से है तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है, इसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड दिया हुआ है। फिजिकल स्टैंडर्ड में दिया हुआ हाइट आपकी होनी चाहिए मेल कैंडिडेट की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, यानी कि 165 सेंटीमीटर होना चाहिए, जिसमें relaxable 5 centimetre hilly tribe and Adivasi including है, ये दिया है मिजोज एंड नागाज। तो इसमें दिया है मिजोरम एंड नागालैंड से बिलोंग करने वाले हिली यानी पहाड़ी एरिया के जो ट्राइबल हैं या तो आदिवासी कैंडिडेट, उनको पाँच सेंटीमीटर की छूट दी जा रही है, यानी कि 160 सेंटीमीटर तो भी वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दिया है। और फीमेल कैंडिडेट जो है उनके लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर दिया हुआ है। और चेस्ट में देखिए दिया है ओनली मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट होना चाहिए छिहत्तर सेंटीमीटर, यानी कि आपको अनएक्सपेंडेड यानी बिना फुलाए आपका छिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, इसमें पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड होना चाहिए। और इसी में देखिए चेस्ट में भी दो सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, ये दिया हुआ है।
और बिलो ट्वेंटी ईयर एज, तो 20 साल से कम के लिए, जैसे कि ये एरिया से बिलोंग करते हैं उनके लिए है। और वहीं पे देखिए वेट दिया है proportionate of height and age पर मेडिकल स्टैंडर्ड, तो आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपके वेट इसमें होगा और according to height but not less than 46 K G, तो 46 के जी से कम नहीं होना चाहिए। ये था रिलैक्सेशन के लिए। मेडिकल स्टैंडर्ड में देखिए दिया हुआ है यहाँ पे आपकी आई साइट कैसे होनी चाहिए, यानी कि दृष्टि कैसे होनी चाहिए, ये सब दिया हुआ है, यहाँ पे देख लीजिए। और देखिए फ्रंट से दिया हुआ है the candidate must not have a knock knee, flat foot, और दिया वेरिकोस वेन और स्क्वाइंट इन आई दिया हुआ है, मसल्स पोसेस सीपी थर्ड बाई दिया हुआ है यहाँ पे इशारा, ये क्या दिया vision and must be good mental and bodily health and free from the physical defect detect likely the interfere with ये दिया एफिशिएंट परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटीज। तो इसमें आपको किसी भी प्रकार की जो आपके घुटना होते हैं नोक नहीं करना चाहिए, खट-खट की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, आपके जो फुट होना चाहिए वो फ्लैट नहीं होना चाहिए, आपकी जो नस हो वो खिंची हो या इधर उधर नहीं होनी चाहिए, ये सब नहीं, यानी कि आपको मेडिकली फिट होना चाहिए। टैटू के लिए दिया हुआ है, जो बॉडी में लोग टैटू बनवा लेते हैं उन कैंडिडेट के लिए भी यहाँ बताया गया है कि ये जो भारत है अपना धर्म निरपेक्ष है, यहाँ पे हर धर्म के जो कैंडिडेट हो उनका सम्मान करते हुए टैटू के लिए अलाउ किया गया है। लेकिन ये भी बताया गया है कि आपका जो टैटू होना चाहिए ये जो फोर आर्म के में होना चाहिए, यानी कि आपको, लेकिन आपको इसमें लेफ्ट हैंड में होना चाहिए, राइट हैंड में नहीं होना चाहिए। उस हैंड में आपका टैटू नहीं बना होना चाहिए जिससे आप सल्यूट करते हो या सलामी करें उसके लिए। और टैटू का साइज होना चाहिए 1/4 होना चाहिए, जिस भी पार्ट ऑफ बॉडी में होना चाहिए उसके एक चौथाई पार्ट में होना चाहिए। और यहाँ पे बताया गया कि यदि आप टैटू आपका बना हुआ है और आप उसे मिटाना चाहते हैं, इरेज करते हैं, या तो आपको यानी सिलेक्शन से पहले, और वो उससे हल्का से अगर हो गया, मिट गया लेकिन दिख रहा है, तो उसे एक प्रकार से दाग माना जाएगा, ना कि उसे टैटू माना जाएगा। ये यहाँ पे दिया हुआ है, जानकारी यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए ये दिया removal of tattoo will be reviewed medical board officer during detail medical examination, तो ये दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिए जानकारी दिया हुआ है process of certification and format certification. तो यहाँ पे दिया candidate who wish consider against vacancies reserve or seek age relaxation must submit requisite certificate issued by the competent, competent authority in a prescribed format when a such a certificate are sought by the concerned selection board, selection board at the time of documentation। तो इसमें आपको यदि आप कैटेगरी में किसी भी प्रकार के रिजर्व, रिजर्वेशन लेना चाहते हैं तो आपको अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट या तो कम्युनिटी सर्टिफिकेट आपको इसमें ऐड करना होगा। डॉक्यूमेंट जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो उस समय आपको कास्ट सर्टिफिकेट या जाति प्रमाण पत्र ले जाना होगा, नहीं तो आपको अनरिजर्व या जनरल कोटा में ही आपको रिजर्वेशन मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है फ्रेंड्स, इसमें तीन फेज में आपका सिलेक्शन होगा। फर्स्ट फेज जो होगा उसमें रिटन एग्जाम होने वाला है। इसमें देखिए रिटन एग्जाम जो होगा GROUP B का, उसमें टू टू पार्ट में होगा, जैसे कि दिया हुआ पेपर वन पेपर टू होगा। यहाँ दिया हुआ फेज वन दिया एग्जामिनेशन है, जैसे कि written exam will be conducted at the selection examination centre at the candidate will be communicated them through email address, SMS, downloading call letter through the online. तो इसमें आपको जैसे एग्जाम की डेट और सेंटर अलॉटमेंट हो जाएगा वहाँ पे आपको एसएमएस दिया जाएगा ईमेल आईडी में, और दिया हुआ है यहाँ पे ऑनलाइन मोड में ही एग्जाम होने वाला है। There will be two composite paper, written examination है, question paper will be objective types, multiple question होगा, मल्टीपल टाइप का, O M R based answer sheet होगा। Duration of one thirty minutes, one hour thirty minutes. Question paper will be printed by language Hindi and English, both language shall be consisting of the following subject. तो फ्रेंड्स इसमें आपको दो पेपर होने वाले हैं। पेपर वन जो होगा उसमें देखिए एक घंटे का, एक घंटा और ये दिया एक घंटा तीस मिनट टाइम दिया, यानी कि डेढ़ घंटे का टाइम होगा। ये दिया हंड्रेड क्वेश्चन दिया है। पार्ट ए जो होगा जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे, पार्ट बी से जनरल अवेयरनेस से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन और part C general engineering civil और इलेक्ट्रिकल, यानी कि आपको जो ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग फिफ्टी क्वेश्चन होंगे। इस प्रकार हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड मार्क्स होंगे, वन आवर से थर्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स इसमें। और देखिए दिया हुआ GROUP C के भी दो पोस्ट दिया हुआ है, उसके लिए भी है। तो इसका टोटल 80 प्लस पोस्ट दिया है, उसकी भी जानकारी आपको नेक्स्ट नोटिफिकेशन में देने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सिलेबस भी दिया हुआ है, यहाँ चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स, सिलेबस दिया हुआ है। और देखिए देख लेते हैं, ये दिया हुआ है स्टैंडर्ड एंड सिलेबस दिया हुआ, पेपर टू के लिए भी दिया हुआ है। पेपर टू किस प्रकार होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया हुआ है। ये सेकंड पेपर है कन्वेंशनल टाइप का होगा, यानी कि आपको सब्जेक्टिव टाइप का होने वाला है क्वेश्चन। पेपर टू जो होगा इसमें जनरल इंजीनियरिंग सिविल से रिलेटेड टेन क्वेश्चन होंगे, जिसमें हंड्रेड मार्क्स के होंगे। और इसमें दिया रहेगा total twelve question will be given out of ten question will be attempted. तो बारह क्वेश्चन में से दस क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा। जैसे ये दिया है जनरल इंजीनियरिंग से टेन क्वेश्चन होंगे इसमें भी। तो ये था पेपर टू। और दिया हुआ written exam paper two shall be conducted from the following subject. तो सब इंस्पेक्टर से रिलेटेड ये हो दिया हुआ है जो पेपर टू होगा, बिल्डिंग मटेरियल ये इसका भी सिलेबस दिया हुआ है। तो ये है फ्रेंड्स, आगे इसमें भी देख लेते हैं और कुछ जानकारी।
और देख लेते हैं जो कि दिया हुआ है, जैसे कि दिया हुआ है पेपर, ये दिया क्वालिफाइंग मार्क आप रिटन एग्जाम, रिटन एग्जाम में आपको क्वालिफाई करने के लिए कितने मार्क्स होंगे, general EWS OBC category को 50% मार्क्स लाना है और एससी एसटी कैटेगरी को 45% मार्क्स लाना है, जैसे कि 100 में से 45 अंक आना चाहिए। सेकेंड फेज जो दिया हुआ है, फर्स्ट फेज जो रिटन क्वालिफाई कर लेते हैं उनको सेकंड फेज में होगा। सेकंड फेज में आपको कौन-कौन से एग्जाम होने वाले हैं, इसमें देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। तो ये आपको फिजिकल दिया हुआ है, ये फेज टू होगा। तो फेज टू में देखिए डॉक्यूमेंटेशन में आपको जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होंगे उसे चेक किया जाएगा। और फेज टू के लिए भी आपको आपके ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में आपको इसमें ईमेल किया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट जो होगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और हाई स्कूल के मार्कशीट जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ हो वो सब चेक किया जाएगा। और फिजिकल स्टैंडर्ड जो होने वाला है फ्रेंड्स, इसमें भी फिजिकल स्टैंडर्ड दिया हुआ candidate qualify in document verification है will be put through the physical standard test PST. PST will be carried out the selection board assess height, chest, weight of the candidate according the physical standard post mentioned paragraph 4 दिया हुआ है। तो ये होगा आपका, जैसे कि फिजिकल स्टैंडर्ड में हाइट आपकी मेजरमेंट की जाएगी, चेस्ट मेजरमेंट किया जाएगा और वेट जो होगा ये होगा। इसके बाद जैसे ही आपका फिजिकल मेजरमेंट हो जाता है उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। जैसे कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्या होगा, आपकी रेस होगी, लॉन्ग जंप, हाई जंप होने वाली है। तो इसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए दिया हुआ है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में दिया है मेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर की रेस होगी 7 मिनट में, वहीं पे फीमेल कैंडिडेट की आठ, आठ, आठ सौ मीटर की रेस होने वाली है 5 मिनट में। और लॉन्ग जंप में 11 फीट की होगी और इसमें तीन, तीन चांस दिया जाएगा आपको। उसी तरह 8 फीट की फीमेल के लिए दिया हुआ है और 3 चांस फीमेल कैंडिडेट को भी दिया जाएगा। हाई जंप में देखिए दिया 3.5 या तो 3.5 फीट होगा, 3 चांस दिया जाएगा। और महिलाओं के लिए दिया हुआ है 2.5 फीट यानी कि 2.5 फीट इसमें दिया हुआ हाई जंप के लिए दिया हुआ। एक्स सर्विसमैन के लिए दिया हुआ है जानकारी की ex serviceman are not required to undergo physical efficiency test. तो जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है उनको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं देना है, लेकिन यहाँ पे ये भी बताएगा ऑन रिपोर्टिंग फीमेल कैंडिडेट, यहाँ पे जैसे कि आपको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा एक्स सर्विसमैन को, लेकिन उन्हें मेडिकल एग्जामिनेशन देना होगा, उनका मेडिकल एग्जाम फिर से होने होगा। और देखिए फीमेल कैंडिडेट के लिए भी दिया हुआ है यहाँ पे कि जो कैंडिडेट फीमेल कैंडिडेट हो अगर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है तो उनको पहले से डिक्लेयर बताना होगा कि वो किसी भी प्रकार के जिसके प्रेग्नेंट तो नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे ये बताया जाता है पहले से ही कमीशन द्वारा बताया जाता है, बोर्ड द्वारा कि यदि आप प्रेगनेंसी पीरियड पर हैं तो आपको बताना होगा, नहीं तो रिस्क हो सकता है। और आप अगर प्रेग्नेंट है या किसी भी प्रकार के आपको प्रॉब्लम है तो आपको बताना होगा, जिससे कि आपको अनफिट किया जाएगा, नहीं तो बीच में भी आपको किसी भी स्टेज में पता चलने पर आपको वहीं से आपको डिडक्ट कर दिया जाएगा या तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो इसीलिए डिक्लेरेशन पहले से ही मांगा जाता है कमीशन द्वारा किसी भी फीमेल कैंडिडेट से। और देखिए इसके बाद देखिए फिजिकल सेकेंड फेज होने के बाद थर्ड फेज होगा। थर्ड फेज में आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। थर्ड फेज एग्जामिनेशन प्रैक्टिकल या ट्रेड टेस्ट होने वाला है। ये क्वालिफाइंग नेचर होगा। Successful candidate second phase examination जैसे कि डॉक्यूमेंट है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और PET test will be appear before the selection board. Third phase examination जैसे प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, रिव्यू मेडिकल एग्जाम होगा, due date centre and will be communicated then through the email address और दिया एसएमएस द्वारा कॉल लेटर डाउनलोड करने के लिए। तो थर्ड फेज में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और ट्रेड टेस्ट होगा। तो ये हो जाएगा। तो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। मेडिकल एग्जामिनेशन में आपको यदि आप किसी भी प्रकार का मेडिकल एग्जाम होता है आपको अनफिट डिक्लेयर किया जाता है तो आप इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपील भी कर सकते हैं। जो भी यहाँ पे अथॉरिटी होगी ये दिया हुआ है फ्रेंड्स, यहाँ पे जानकारी दी गई है candidate qualifying above stage examination, written examination, document, यानी कि जो सेकंड फेज और फर्स्ट फेज क्वालिफाई करने के बाद मेडिकल बोर्ड से आपको फिटनेस चेक करेंगे, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। और उसके लिए यदि आप को जैसे अनफिट कर दिया है तो आप इसमें आपके पास अधिकार होता है, आप अपील कर सकते हैं, आपका फिर से री मेडिकल होगा। और देखिए इसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। Final merit list category wise तैयार की जाएगी फ्रेंड्स। और इसमें जो कैंडिडेट के सेम मार्क्स होते हैं जैसे कि रिटन एग्जाम में, तो उनका टाई केसेस में मेरिट लिस्ट इस बेस पे तैयार की जाएगी। जैसे marks in written exam, written exam में कितने मार्क्स हैं, डेट ऑफ बर्थ में जो अधिक एज के होंगे उनको पहले प्रेफर किया जाएगा और अल्फ़ाबेटिकल आर्डर जिनका नाम अल्फ़ाबेटिकल से पहले आता है उनको प्रेफर किया जाएगा। और जो दिया है the list of final selected candidate will be published on the BSF website R E C T T B dot B S F dot G O V dot in पर यहाँ पे आपको फाइनल सिलेक्शन वाले सिलेक्टेड कैंडिडेट का रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर किया जाएगा ये लिस्ट। और देखिए फॉर्म कैसे अप्लाई करना है ये दिया हुआ फ्रेंड्स, यहाँ पे जानकारी पूरा दिया हुआ है। जैसे दिया applicants, the application by the candidate must submitted through online mode, no other mode submission application form will be accepted. तो अदर मोड में नहीं करना है आपको, ओनली ऑनलाइन मोड में ही होगा। और दिया the facility of submission online application will be opened on the BSF website R E C T T dot B S F dot G O V dot in पे 17 मार्च 2024, ये दिया 17 मार्च 2024 से स्टार्ट हो जाएगा, will be closed on 15 April 2024, 15 अप्रैल तक आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे फ्रेंड्स। और दिया procedure for submission online application is attached with the advertisement. तो यहाँ पे किस बेस्ड पे होगा, एप्लीकेशन फ़ी दिया हुआ है, कितना एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना है। तो candidate to pay two hundred rupees as examination fee plus forty seven point two service charge दिया हुआ levied by the common service centre through the following payment mode. तो इसमें आपको दो सौ रुपये ये दी एग्जामिनेशन फ़ी देना है और सैंतालीस रुपये बीस पैसे यहाँ पे सर्विस चार्ज देना होगा। और देखिए नेट बैंकिंग से आप पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से कर सकते हैं या nearest authority common service centre से कर सकते हैं। और female कैंडिडेट देखिए ये कौन कैंडिडेट के लिए है, जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, बाकी सभी के लिए छूट दिया। ये दिया female candidate of all category and candidate belonging to schedule caste, schedule tribe यानी कि SC ST BSF serving personnel and ex service ex serviceman are exempt from payment of examination. तो ये कैंडिडेट से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। तो ये था फ्रेंड्स। और वही बताया गया एक बार पेमेंट हो जाता है तो रिफंड नहीं होगा किसी भी सरकमटेंस स्थिति में। ये रिक्रूटमेंट सेंटर आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा, सेंटर गुवाहाटी दिया हुआ है, ये कदम टाला दिया, हजार हजारीबाग, दिल्ली, जोधपुर और बेंगलुरु में आपको जलंधर पंजाब है, यहाँ यहाँ आपको सेंटर देखने को मिलेगा। और देखिए फ्रेंड्स ये था। तो इस प्रकार आप इसमें देख सकते हैं सारी जानकारी दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट दिया हुआ और दिया है action against candidate found found guilty for the misconduct. तो किसी भी प्रकार के आप मिसबिहेव करते हैं, मिसकंडक्ट करते हैं, दुर्व्यवहार करते हैं तो उसके लिए भी आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो ये था फ्रेंड्स जानकारी। और देखिए आपका इसमें जो है फॉर्म की से तीन स्टेज में भरा जाएगा, जैसे कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिलिंग ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, उसके बाद रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको पासवर्ड और आईडी फिल करके लॉगिन करना होगा, उसके बाद फॉर्म फिल करना होगा। फॉर्म फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट करना होगा और यदि आपका एग्जाम फ़ी पेमेंट नहीं होता है तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए फ्रेंड्स आपको ध्यान देना है, जब तक आपका फॉर्म फिल होने के बाद पेमेंट फाइनल नहीं हो जाती तब तक आप समझिए कि आपका फॉर्म फिल नहीं किया गया। तो ये था फ्रेंड्स GROUP B के लिए। अब ग्रुप सी की देखिए दिया हुआ है, इसकी भी आपको जानकारी दे देते हैं। तो टोटल जो वैकेंसी है बयासी पोस्ट के लिए। तो देखिए ग्रुप सी की जो वैकेंसी है ये भी इंजीनियरिंग सेटअप के लिए दिया हुआ है। यहाँ देखिए इंजीनियरिंग सेटअप के लिए है। इसमें टोटल जो वैकेंसी रिलीज की गई ग्रुप सी की, यहाँ पे देखिए दिया हुआ टोटल ये अड़तीस पोस्ट के लिए दिया हुआ है। इसमें देखिए दिया हुआ ट्रेड वाइज दिया हुआ है, प्लम्बर के लिए दिया हुआ है, हेड कांस्टेबल प्लम्बर के लिए और कारपेंटर है और जनरल आप जनरेटर ऑपरेटर के लिए दिया हुआ है और जनरेटर मैकेनिक के लिए दिया है, लाइनमैन के लिए दिया हुआ है। इसमें देखिए महिलाओं के लिए भी दिया हुआ चौदह से पंद्रह परसेंट दिया है महिलाओं के लिए, दस परसेंट एक सर्विसमैन के लिए। इसमें सैलरी कितना दिया है, ग्रुप सी की है फ्रेंड्स, इंजीनियरिंग सेटअप के लिए है पच्चीस हज़ार पाँच सौ सैलरी दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए इन तीनों पोस्ट के लिए देखिए जनरेटर ऑपरेटर के लिए, लाइनमैन के लिए दिया हुआ है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये सैलरी है। तो इसके लिए भी देखिए सेम प्रोसीजर है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, केवल इसमें एप्लीकेशन फ़ी चेंज है और नंबर ऑफ वैकेंसीज। देखिए GROUP B की जो थी इंजीनियरिंग सेटअप के लिए उसमें डिप्लोमा मांगा हुआ था थ्री ईयर का और इसमें आईटीआई मांगा हुआ है। आगे देख लेते हैं फ्रेंड्स, तो इसमें अड़तीस पोस्ट दिया हुआ है। बाकी जो फॉर्म अप्लाई प्रोसेस है ये ऑफिशियल वेबसाइट से ही करना है, सारी जानकारी दिया हुआ है फ्रेंड्स। ये देखिए दिया हुआ एज लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग दिया है, जैसे प्लम्बर के लिए अठारह से पच्चीस साल, सभी कैंडिडेट के लिए अठारह से पच्चीस साल दिया हुआ है एज लिमिट। और रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है, अलग अलग कैटेगरी के लिए दिया हुआ है। तो ये था फ्रेंड्स। अब देख लेते हैं इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। तो ये हेड कांस्टेबल प्लम्बर के लिए मैट्रिकुलेशन पास और its equivalent with industrial training institute. तो ये दिया मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए और इट्स इक्विवेलेंट इसके समकक्ष जो आईटीआई पास होना चाहिए। सर्टिफिकेट इन ट्रेड प्लम्बर और three year experience in the respective trade from the reputed firm. तो इसमें क्या कहा गया है, आपके पास हाई स्कूल पास होना चाहिए और इसके समकक्ष आपके पास आईटीआई होना चाहिए सर्टिफिकेट। जैसे प्लम्बर का है तो प्लम्बर ट्रेड से होना चाहिए, या आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए प्लम्बर में, तो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उसी प्रकार कारपेंटर के लिए सेम दिया हुआ, हाई स्कूल पास हो या आईटीआई पास होना चाहिए, साथ ही साथ तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ये का, कारपेंटर के क्षेत्र में। और इसी तरह जनरेटर ऑपरेटर के लिए भी दिया हुआ है, हाई स्कूल पास या तो दिया हुआ है किसी भी बोर्ड से आपके पास आईटीआई होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन या वायरमैन डीजल मोटर मैकेनिक से होना चाहिए। तो ये था कांस्टेबल के लिए दिया, जनरल कांस्टेबल जनरल मैकेनिक के लिए भी दिया हुआ है, वही दिया है हाई स्कूल पास या आपके पास आईटीआई होना चाहिए, साथ ही साथ एक्सपीरियंस होना चाहिए तीन साल का। तो उसी तरह ये दिया कांस्टेबल लाइनमैन के लिए भी सेम दिया हुआ है फ्रेंड्स, हाई स्कूल पास या तीन साल का आईटीआई डिप्लोमा, ओ सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे आईटीआई होना चाहिए आपके पास और साथ ही साथ तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये था फ्रेंड्स। अब अगर फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो इसमें भी एक पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, बाकी सब सारा कुछ दिया है फिजिकल स्टैंडर्ड वगैरह सेम सभी के लिए दिया हुआ है जो आपको पहले ही बताया जा चुका है। उसके लिए इसमें भी देखिए जैसे छूट दिया है, जैसे हिली एरियाज पहाड़ी एरियाज बिलोंग करते हैं या आदिवासी होते हैं उनके लिए भी छूट दिया गया है। जैसे एक सौ पैंसठ है तो पाँच सेंटीमीटर की छूट दिया गया है, पाँच सेंटीमीटर से कम दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं minimum standard so far related दिया हाइट में रिलैक्स्ड ये दिया है ढाई सेंटीमीटर मात्र छूट दिया गया, एक सौ बासठ पॉइंट फाइव होना चाहिए। कहाँ से बिलोंग करते हैं, जैसे गढ़वाली है, कुमाऊनीज, गोरखा, डोगरा, मराठा, सिक्किम या हेलिंग से हों, लद्दाख, कश्मीर से बिलोंग करते हैं उन कैंडिडेट के लिए दिया हुआ है। और बाकी चेस्ट वगैरह सारा कुछ सेम दिया हुआ है। मेडिकल स्टैंडर्ड में भी देखिए सेम दिया हुआ, सारा कुछ सेम दिया हुआ फ्रेंड्स। बस केवल एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि आपके पास शैक्षणिक योग्यता चेंज किया गया है और एज का एज रिलैक्सेशन सैलरी वगैरह चेंज की गई है बस। और देखिए फ्रेंड्स इसमें देखिए ग्रुप सी के जो है इसमें आपको सिलेक्शन प्रोसीजर जो दिया हुआ है उसमें आपको दो एग्जाम करवाया गया है, पेपर वन पेपर टू, लेकिन इसमें केवल एक एग्जाम होने वाला है।
ये देखिए दिया हुआ है टोटल कितने क्वेश्चन होने वाले हैं, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। सब्जेक्ट देख लीजिए, part A part B part C से दिया हुआ है, दो घंटे का टाइम रहेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप का इसमें भी क्वेश्चन होने वाला है फ्रेंड्स, ये दिया है। और दिया है the standard of technical subject, जैसे टेक्निकल सब्जेक्ट में सिक्सटी क्वेश्चन होंगे फ्रेंड्स, तो सिक्सटी क्वेश्चन में आपको कौन से लेवल से होगा, इंडस्ट्रियल आईटीआई से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, उसी लेवल का होगा। पासिंग मार्क भी उसमें भी पैंतालीस परसेंट और चालीस परसेंट दिया हुआ था कैटेगरी वाइज, इसमें भी वही सेम दिया हुआ है। और बाकी दिया हुआ है सेकंड फेज में, सेकंड फेज में इसमें भी आपको वही दिया हुआ है, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, यानी कि हाइट और चेस्ट वगैरह मेजरमेंट होगा, और फिजिकल स्टैंडर्ड में भी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रेस वगैरह होगी, ये सब आगे देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, और देखिए अलग अलग फेज जो होगा उसके लिए आपको कॉल लेटर के लिए एसएमएस आपके ईमेल आईडी पे दिया जाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड देखिए दिया हुआ है, इसमें मेल कैंडिडेट के लिए दिया हुआ है सोलह सौ मीटर की रेस होगी, साढ़े छः मिनट दिया जाएगा। आठ सौ मीटर की रेस के लिए चार मिनट फीमेल कैंडिडेट के लिए दिया है। लॉन्ग जंप ग्यारह फीट की होगी, तीन चांस, और महिलाओं के लिए नौ फीट दिया हुआ है। हाई जंप में साढ़े तीन फीट होगी और यहाँ पे तीन फीट दिया हुआ है महिलाओं के लिए। तो ये था फ्रेंड्स, ये सब होने के बाद आपको प्रैक्टिकल ट्रेड टेस्ट होगा, ये आपको क्वालिफाइंग नेचर का होगा। जैसे आप फेज टू क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपका इसमें ट्रेड टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होगा। ये मेडिकल एग्जामिनेशन आपको क्वालिफाई करना है और उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। फॉर्म अप्लाई करने के लिए सेम प्रोसीजर है जैसे कि आपको बताया गया है। लास्ट डेट जो दिया हुआ है, लास्ट डेट दिया हुआ पंद्रह अप्रैल और स्टार्टिंग डेट सत्रह मार्च दिया हुआ है। सत्रह मार्च से आप फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। लेकिन इसमें देखिए एप्लीकेशन फ़ी मात्र सौ रुपये लिया जा रहा है, वो भी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी, ये एग्जामिनेशन फ़ी और सैंतालीस रुपये बीस पैसे यहाँ पे दिया गया कॉमन सर्विस सेंटर यानी सीएससी चार्ज लिया जा रहा है। और net banking, credit card, debit card से आप फॉर्म अप्लाई वो पेमेंट कर सकते हैं। तो ये था, और उसमें दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी लिया गया। बस इसमें थोड़ा सा यही सब होता है फ्रेंड्स डिफरेंस, बाकी सभी वैकेंसी के प्रोसीजर सेम दिया हुआ है पोस्ट की। और देखिए दिया इसमें आपको सेंटर कहाँ कहाँ देखने को मिल सकता है, ये सब देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सेंटर देखने को मिलेगा। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है, ये सब देख लेना। लास्ट में आपको बताएंगे कि इसका नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है, ये सब भी जानकारी आपको देंगे फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, तीन स्टेप में फॉर्म अप्लाई करना है। स्टेप वन में रजिस्ट्रेशन करना है, फॉर्म अप्लाई करना, उसके बाद लॉगिन करके फॉर्म अप्लाई करना है, फिर पेमेंट करना है। ये तीनों फाइनल होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे फिल करना है उसकी भी जानकारी देंगे। और देखिए फ्रेंड्स अब देख लेते हैं थर्ड जो पोस्ट दिया हुआ है उसकी जानकारी दे देते हैं।
और इसमें फ्रेंड्स सिलेबस वगैरह सारा कुछ इसी में दिया हुआ है। थर्ड पोस्ट जो दिया हुआ है फ्रेंड्स इसमें देखिए दिया हुआ है एयर विंग के लिए है, एयर विंग के लिए है, वही बीएसएफ के लिए है। तो इसके लिए टोटल जो वैकेंसी रिलीज की गई बाईस पोस्ट है। इसमें अलग अलग दिया है, जैसे assistant aircraft mechanic assistant sub inspector के लिए टोटल जो वैकेंसी है यहाँ पे दिया हुआ है, ये देख सकते हैं टोटल वैकेंसी आठ पोस्ट दिया है। कैटेगरी वाइज भी दिया हुआ है। सैलरी उनतीस हजार दो सौ दिया है इसमें। और जो सेकंड दिया हुआ है assistant radio mechanic assistant sub inspector, sub inspector यानी कि दरोगा पोस्ट के लिए दिया हुआ है, इसमें भी ये दिया हुआ है ग्यारह पोस्ट दिया हुआ है। तो ग्यारह पोस्ट ये दिया हुआ, आठ पोस्ट हुई, इस प्रकार ये तीन दिया हुआ है। इस प्रकार टोटल जो वैकेंसी है बाईस पोस्ट इसमें भी दिया हुआ है, एयर विंग के लिए दिया है बीएसएफ में। तो इस प्रकार टोटल वैकेंसी जो रिलीज की गई फ्रेंड्स बाईस प्लस बाईस प्लस अड़तीस मिलाकर बयासी पोस्ट के लिए वैकेंसी है। इसमें भी फॉर्म अप्लाई करने का वही प्रोसीजर है जो पिछले में दिया हुआ है। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है assistant aircraft mechanic sub inspector के लिए अट्ठाईस साल दिया हुआ मैक्सिमम एज। और देखिए assistant radio assistant sub inspector के लिए अट्ठाईस साल दिया हुआ है, कांस्टेबल स्टोरमैन के लिए बीस से पच्चीस साल दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो रही है, लेकिन आपको संपूर्ण जानकारी इसमें दे रहे हैं, इसलिए फ्रेंड्स आपको टेंशन नहीं लेना है और वीडियो को स्किप भी मत करना, फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो। अब देखिए assistant aircraft mechanic assistant sub inspector के लिए आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसमें भी आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए relevant trade recognise by directorate general civil aviation. तो सिविल एविएशन से आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और दिया हुआ है group X diploma issued by the Indian air force, Indian air force से जो ग्रुप एक्स का डिप्लोमा है वो होना चाहिए, तो भी आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसी प्रकार देखिए दिया है radio mechanic assistant sub inspector के लिए भी दिया हुआ है, इसमें भी तीन साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए by the directorate general civil aviation, यानी कि डायरेक्टरेट जनरल सिविल एविएशन से इन टेली कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग, टेली कम्युनिकेशन से या इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग से हो तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी आपके पास ग्रुप एक्स रेडियो डिप्लोमा होना चाहिए issued by the Indian air force. तो इंडियन एयरफोर्स द्वारा इशू किया गया आपके पास रेडियो डिप्लोमा है ग्रुप एक्स का, तो भी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। या तो और दिया है preferably two year experience in maintenance दिया है, ओवर ओवरहॉलिंग दिया है, communication और navigation navigation equipment fitted in aircraft और helicopter held border security force, तो ये भी दिया हुआ है। और कांस्टेबल स्टोरमैन के लिए क्या दिया हुआ है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसमें आपके पास दिया हुआ है first number matriculation pass with science और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड, आप हाई स्कूल पास हो। साथ ही साथ दिया must to have two year experience working experience in store और warehouse and any government और public sector undertaking autonomous organisation और any company private film industry work होना चाहिए। तो आपके पास हाई स्कूल पास हैं साथ ही साथ दो साल का एक्सपीरियंस आपको स्टोर मैन के ये रूप में, तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वर्किंग नॉलेज इन कंप्यूटर और हैविंग एविएशन एक्सपीरियंस, तो इसमें आपके पास कंप्यूटर नॉलेज है या आपके पास एविएशन से रिलेटेड यानी जहाज या जहाजी से रिलेटेड है तो भी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड सेम दिया हुआ, हाइट वगैरह दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे हाइट अलग दिया हुआ, हाइट जैसे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर दिया हुआ है और पाँच सेंटीमीटर हिली एरिया से जो बिलोंग करते हैं उन कैंडिडेट के लिए छूट दिया गया है। और वहीं पे फीमेल कैंडिडेट के लिए देखिए दिया हुआ है 150 सेंटीमीटर इसमें मांगा हुआ है, जो विंग एविएशन के लिए, ये देखिए दिया हुआ विंग एयरमैन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, हाइट कम भी मांगा हुआ है ये एयर विंग से के लिए, तो हाइट इसमें 150 सेंटीमीटर फीमेल की, तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और देख लेते हैं कुछ जानकारी फ्रेंड्स जो आपके लिए ज़रूरी है। तो हाइट वगैरह यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स सभी के लिए दिया हुआ, और यहाँ पे देखिए चेस्ट दिया हुआ छिहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर दिया हुआ है और दो सेंटीमीटर कैंडिडेट को छूट भी दिया जा रहा है। और देखिए इस प्रकार था फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए दिया हुआ है for the post constable, constable store man के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट और फीमेल के लिए भी वही दिया एक सौ पचास सेंटीमीटर। और यहाँ पे चेस्ट वगैरह भी सेम दिया हुआ है। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड में पूरी तरह से आपका हाइट वगैरह ऊपर दे ही दिया है। और टैटू के लिए जो सभी पोस्ट के लिए था वही सेम दिया हुआ है, टैटू अलाउड है इसमें, लेकिन टैटू इसमें ब्लर नहीं होना चाहिए, आप मिटाए हुए नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो दाग टाइप का होता है, वो अलाउड नहीं किया जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स। और इसके बाद देखो फेज वन जो होगा रिटन एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम के बाद आपका ये सिलेक्शन प्रोसीजर में भी रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम इसमें भी एक ही फेज में होगा, ये दिया फर्स्ट फेज एग्जामिनेशन रिटन होगा। रिटन एग्जामिनेशन केवल इसमें, इसमें भी केवल एक ही पेपर होने वाला है जिसमें दो घंटे का टाइम होगा। ये दिया हुआ है जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश 25 क्वेश्चन, इसमें देखिए इंग्लिश भी दिया हुआ पार्ट बी में 25 क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 क्वेश्चन और टेक्निकल सब्जेक्ट से 25 क्वेश्चन। दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। टाइम भी काफ़ी दिया हुआ है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए क्वालिफाइंग मार्क्स दिया हुआ है, जनरल ओबीसी कैंडिडेट को 50% दिया हुआ है, एससी एसटी को 45% मार्क्स लाना होगा। तो ये था फ्रेंड्स। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में वही हाइट और चेस्ट वगैरह मेजरमेंट होता है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में देखिए कितना दिया हुआ है, जैसे कि दिया हुआ है one mile run, one mile run means सोलह सौ मीटर की रेस होगी आठ मिनट के लिए मेल कैंडिडेट के लिए। और स्टैंडिंग बोर्ड जंप होगी इसमें चार फीट छः इंची की, और क्लियर द डिच छः फीट होगी डिच के लिए। और फीमेल कैंडिडेट के लिए सोलह सौ मीटर की रेस बारह मिनट में और तीन फीट यहाँ पे दिया, स्टैंडिंग बोर्ड दिया हुआ है, क्लियर डिच दिया है चार फीट और जंप एंड रीच के लिए सात फीट दिया हुआ, मेल के लिए छः फीट ये दिया हुआ है। और देखिए दिया हुआ है for the post constable storeman के लिए दिया हुआ है, ये पाँच किलोमीटर की रेस होगी चौबीस मिनट में और फीमेल के लिए सोलह सौ मीटर की रेस आठ मिनट तीस सेकेंड में होगी। तो ये था फ्रेंड्स है। इसके बाद आपको जैसे ही आप फिजिकल फेज टू क्वालिफाई कर लेते हैं तो फेज थर्ड में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन में फाइन क्वालिफाई होने के बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। फाइनल मेरिट लिस्ट जो होगी वो भी ऑफिशियल वेबसाइट ये दिया है B S F dot G O V dot in पर आपको विजिट करना होगा। यहाँ पर भी देखने को मिलेगी। फॉर्म कैसे अप्लाई करना है ये दिया है फ्रेंड्स, ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करने के बाद आपको ये तीन स्टेज दिया रहेगा। इसमें भी हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ी है, वो भी जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट से लिया जा रहा है। बाकी फीमेल कैंडिडेट और जो S C S T ex serviceman है उनसे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। और देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ये देख सकते हैं एड्रेस के लिए दिया है, कहाँ कहाँ आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिल जाएगा। ये एग्जाम सेंटर है, ये दिया हुआ यहाँ यहाँ देखने को मिल सकता है। तो ये था फ्रेंड्स इसमें जानकारी यहाँ पे सारी कुछ दिया हुआ है। अब आपको बताते हैं कि इसमें कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए दिया हुआ है, तीन पार्ट दिया हुआ है। आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फॉर्म फिल करना होगा, उसके बाद पेमेंट करना होगा। तो अब देखिए सबसे पहले आपको और देखिए जो आप यहाँ पे देख सकते हैं पैन कार्ड और जो डॉक्यूमेंट है ये सब देख लेना। अब आपको शुरू से बताते हैं फ्रेंड्स कैसे फॉर्म अप्लाई करना है। तो सबसे पहले आपको विजिट करना होगा, ये ऑफिशियल वेबसाइट है R E C T T dot B S F dot G O V dot in. जैसे आएंगे फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार देखने को मिलेगा जैसे ये ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये तीनों पोस्ट दिया, करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग ये दिया हुआ है, फर्स्ट नंबर जो दिया हुआ है बीएसएफ इंजीनियरिंग सेटअप में दिया हुआ है। इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई here पे क्लिक करना होगा। और दूसरा दिया हुआ है ग्रुप बी, ग्रुप सी की जो है इंजीनियरिंग सेटअप में ये दिया हुआ है, इस पर यहाँ क्लिक करना होगा। डिटेल के लिए यहाँ पे भी आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, ये दिया हुआ है। और देखिए फ्रेंड्स जो ग्रुप सी की जो दिया एयर विंग के लिए दिया है, यहाँ पे दिया है। डिटेल के लिए ये पीडीएफ दिया है, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे पर्सनल इंफॉर्मेशन है, आपको फिल करने के रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन होने के बाद फ्रेंड्स आपको पासवर्ड मिलेगा, आईडी मिलेगी। आईडी पासवर्ड से आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करके फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करना है और पेमेंट करके फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर्सनल डिटेल जैसे कि दिया है, एप्लीकेंट्स का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, तो यहाँ से ये सब जानकारी देख सकते हैं। तो इस प्रकार आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। और आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो फिर से यहाँ पे आना है, जैसे कि ये दिया, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है, ये दिया हुआ है फ्रेंड्स, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, क्लिक करेंगे यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने इस दोस्त के लिए और ज्ञानोदय 4U चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए ज्ञानोदय चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए फ्रेंड्स, इसी प्रकार नई नई भर्ती अपडेट पाने के लिए। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।